राजजीत एकमी नेवाद पोड़त दे हाथ नहीं लगा किसाल बाद भी सरकार भी पकड़ जड़ी है ना उप पुलिस मेक में ते टिल ली है जनीफ उर्ती पगों अंतमान ने उदो दखाई सी डीजी पी सामें नहीं था पहली गलती चीफ मिनिस्टर तो होगी उन्हाने की किता राजजीत नो फड़न तो पहला ही ट्वीट करता जद तक केस दर्ज होया जदो तक विजिल एंस एक्टिव होई उदो तक राजजीत अंडरगाउंड हो गया पुलिस्च इन्फरमेशन से लीक किती हैं जानी जिते ये पता लग गया कि खाकी वर्दी वाड़े ही ड्रक्स दर्तंदा करा रहे सी ओई पैसे बना रहे सी क्यों राजजीत सिंग होन तक नहीं लब्या गया क्या असी जार दी पुल्स अपना इक अफसर नी लब पारी इस केस चे इक वरी मिसाल पेश करती ना धवारा कोई इंदर जीत या राजजीत में नो लगदा पंजाब पुलिस चे पैदा नी होएगा एक महीना पहला पंजाब दे चीफ मिनिस्टर पर गौंत मान ने ड्रग्स दे खिलाफ एक वड़ा एक्शन लेया पंजाब पुलिस दे एई जी राजजीत सिंग नो डिसमिस कीता, केस रिजिस्टर कराया और वड़ियां गलना कीतियां कि ए अगे तया तक जानगे जिड़े लोगा ने राजजीत दी, इंदर जीत दी, पैरवी कीती, ओ अफसरान दे खिलाफ भी एक्शन होगा लेकिन अज उस ट्वीट नो एक महीना हो गया है, पंजाब पुलिस दे हाथ बिलकुल खाली ने, ना ही राजजीत नो पकड़या है, ना कोई खोर अफसरान दे एक्शन होया डीजीप नो ते होम डेपार्टमन नो याद करोना पह रहा है, भी तुसी नाम दोसन नो इस पूरे ड्रग केस दी, क्योंकि एवीप सांजा ने इन्वेस्टिकिशन कीती है, कई एक्स्क्लूसिफ ख्लासे कीते ने, इस ते पूरी टर चाली मेरे नाल ने, एवीप सांजा दे एडिटर, मिस्टर चिकुईंदर प्ट्यार ट्वीट वेले बड़ी फूर्ती सी पर कोंतमान दी, पूरा इलेक्शन लाग गया, लेकिन मिन लगदा जनी फूर्ती पर कोंतमान ने, ओदो दखाई सी चीप मने साब ने, डीजी पी साब ने नहीं दखाई उस तो बाद असी मिननों लगदा अजीवोगरी महाल चल रहा है, खासकर पुलिस महक में चे, और मिननों ये लग रहा है कि एक साल बाद भी सरकार दी पकड़ जड़ी है न, वो पुलिस महक में ते टिली है असी अज क्यों ये गल कर रहे हैं? सब तो वड़ा केस होन तके फड़ाय गया है, ड्रक्सदार ओड़ा 2000 तो पहना शुरू हो गया सी कि पंजाब च ड्रक्स है हर पुलिटिकल पार्टी ने इदे ते अपने अपने वोट बैंक नों सिद्धा कर लिए ड्रक्स नों पुनाया लेकिन किसे ने कोई कंक्रीट कारवाई नी किती, ड्रक्स वद्दी गई, वद्दी गई, अज पूरे पंजाब च नहीं बलकि पंजाब दे रहीं पता ने किते किते ड्रक्स पॉंचन लगया, पंजाब च अगर सब तो वड़ी कोई दिक्कत है तो नशीदी दिक्कत है लेकिन एप पहला केस है, जिदेच सीनियर अफसर फसे और एगल तै हुई ओन रिकॉर्ड की ड्रक्स दे तन देच कितना पॉर्ट स्मैक में दे सीनियर अफसर पैसा बढ़ाउन दे सी है चलो, राज जी दे खिलाफ डिस्मिसल दो बाद केस दर्ज होया है ये सारे ड्रग्स दे मोटी कमाई करके लोका नू फसावन दार हुना तो वसूली करन दा तंदा चालू है ऐसी उस्तो बाद राज जी दी कमाई बहुत बदी, उन्हें बहुत सारी हैं देश विदेश प्रॉपर्टी हैं लईया ये सारी चीज़ां दी जांच जदों होई ते उस्तो बाद एक्शन होगया एक्शन दो बाद क्यों है एस्टीफ दे एडीजीपी आरके जैसवाल नू ए जांच दे दिती गई एक मीनेच की होया जैसवाल साब ने कोड तो वरंट ले ले लिया राजजीत दा राजजीत एक मीनेवाद पोड़स दे हाथ नहीं लगा पहली गलती चीफ मिनिस्टर तो होगी कि उन्हाने की किता राजजीत नू फड़न तो पहला ही ट्वीट करता और जलंदर तो ये ट्वीट करन तो बादो करनाटका चलेगी जद तक केश दर्ज होया जदो तक विजिलेंस एक्टिव होई जदो तक जिला पुलिस एक्टिव होई या स्टेफ एक्टिव होई उदो तक राजजीत अंडरग्राउंड हो गया उसी दिन जिस दिन चीफ मिनिस्टर ने ट्वीट कीता है जलंदर तो कि राजजीत नू डिस्मिस कर देता गया है औ से रूनी पता पहली गल पुलिस इंफरमेशन से लीक किती हैं जानी है और यह असी इसली कह रहे हैं कि लबबंच जिस तरह पुलिस टिलमठ वर्त दी है और जिस तरह उना नू उत्थे पहुंचन तो पहला ही चाहे अमरितपाल दा केस देख लो चाहे तुसी राजी दा केस पुलिस दी गंबीरता ही नी अगर सरकार मन दी है कि ड्रक्स दे केसिस जब सीनिर अफसरान दी इंवोल्मेंट होना, AIG दी इंवोल्मेंट होना इनना हीनिस क्らाइम है तो उस हीनिस क्राइम दी जांच किनीक संघीदणी नाल कर रहे हैं तुसी? इक मिन दी ऑउटपुट क कर दो अगर किसे अफसर दे कार सैकल दा पैडल चोरी हो जबे न ते चोर कलकत्ते चला जे ते स्वेरे पुर्ट्स कलकत्ते ना पलें दिया पंजा पुर्ट्स नो जाके और उदा सारा टबर इनने हवालाच बठाया हुंदा है ड्रग्स केस जिदे च करोणार पेदा हेर फेर होया एसाइटी दिया रिपोर्टां पढ़के लगदा है कि पुर्ट्स की कुछ कर दी रही है किदी ड्रग्स किनू देती किदे सिर्पाती किदे तो पैसे लेके किदी गिर्फतारी करती किनू डिफॉल्ट बेल च बार करता कि कि नूं डिस्चार्ज कराता अईनाक काड़ा माला SIT दी रिपोर्टांच है और उधी पिछले एक मीन ने तो जिद्दा जांच हो रही है मैं नू लगदा है कि हाई कोट नू ए सारा स्टेटस रिपोर्ट मंगनी चाहिए इस मीने की किता तुसी और अगर ए रिपोर्ट मंग थलडे रैंक तक अइने अफसर परे हुए हैं तुसी क्यों नहीं नू लाम दे इस तो बड़ा केस की हो सकता है जिते ये पता लग गया कि खाकी वर्दी बाड़े ही ड्रक्स दफतंधा करा रहे सी ओई पैसे बना रहे सी और इने केस 2013 तो दर्ज होन लगे कि होना जो मोटी कमाई चल दी रहे सीने रफसर सुते रहे और मैं साइटी निया सारी रिपोर्टां आप पढ़ी हैं जे आम आदमियों रिपोर्टां पढ़ लगे ते मैंनों लगदा है कि पुरुस तो यकीनी उट जन्दा है अगर तेई किलो ड्रक्स दी रिकबरी होई है इंदर जीत सिं और क्यों हो केस सजय नहीं होई भई वो अफसर कित्ते हैं जिने ड्रक्स दे के संच की हुंदा है अगर नमूना बतर गंट्यां चे लेबाटरीज नहीं पे जया जान्दा ते वो आई उनु पुछा जान्दा है जे चार शीट मुल्जम नु गिर्फतार करन तो बाद 90 दि जो हुंदी और तुरंत आयो सस्पेंड हुंदा अगर बेल हो जान्दी है ता डिफॉल्ट बेला करवाईयां गी यां पुर्स फड़ंतो बादे देख दी सी कि मुल्जम होए चाए मुदाई होए कि में इना तो पैसे लेने हैं SIT यहां रिपोर्टांच आईना कुछ है क् पढ़के मिन्नुए लगदा है कि किसे भी अफसर नू सिद्धा प्रोसीक्यूट करन लेई सफिशेंट मेटीरियल है उदे चाए लेकिन एक मिन्ने चो कुछ नहीं होया सवाल है उठता है कि जेडे ए सारे केस होए सी SIT दी रिपोर्टांच एक एक चीज बिलकुल पारी ते फेर इना ने जरे ड्रक्स नू लेके बॉर्डर पार साजिशा रच रहे हैं ते समगल कर रहे है डेली 15-15 किलो अज भी जडी है ड्रोन दे रही है उना नुस्वाब ना है ना सवाल है कि जवाब देही क्यों नहीं पुलिस दी जवाब देही थी काट क्यों होगी क्यों चीप मिनिस्टर इस गलते कि हुन तक एक मीना हो गया मेरे ट्वीट नू कोई कारवाई होई नी कंक्रीट मैं क्यों कह रहे हैं कंक्रीट कारवाई नी होई एफाई अर दर्ज होगी विजलेंस वाले ने भी एफाई अर दर्ज कर ली होया की अगे अगर 2013 तो बाद अ कर सकते तुसी इडीनू नाल देदो जाँच भी क्या देखलो भी देशंच भी है कोई है नहीं बैंक खाते तुसी थारे इना अप्सरान्देश तो पैसे बनाए है क्यों इदी जांच नहीं करते तुसी कि बाक्याखे जा आये पैसे यह नहीं आये चाली-चाली लाख दे इको सिटीच प्लॉट लेले जिते मैंनों लगदा है कि डेट डेट क्रोड तो थले प्लॉट नहीं है चाड़ी चाड़ी लाखे दे रहें दे रहें दे पोर्च वाले नू बड़ी हरानी हुं दिया कि किद्धा इनिया सस्तिय जमीना मिल जानी है और उदार लेले कि जड़ा सिद्धा एसाइटी रपोर्टा एएई जी तो पड़वाओ एक चीज क्रिस्टल क्लीर लिखी हुई है उदेच डेट वाइज किन है की किता किन है किनू कित्थे बचाया किनू कारवाई ली लिखें सी उन्हें कारवाई नहीं किती केड़ा मुकदमा इंदर जी दे क्राट्मेंटल इंकॉर्णियें चल रही है सिखिया क्यों उदे खिलाव विजिलेंस दे केस्ट कारवाई नहीं होई और केस का दा सीगा केसे सीगा 2015 दा केस है कि भाई ए नमून्यानू मैनूपलेट कर दें जड़े लबाटरी ची नमून्यान जांदे उन्हाननू मैनूप एक कंक्रीट एसाइटी बनान जेड़ी एसाइटी डे टू डे वेसिज दे चीफ मिनिस्टर आफिस नू रिपोर्ट करें वरना जे पुलिस अफसरा दे पर उसे चट दो गे न ते उन्हानने कुछ नी करना विजिलेंस दे केसांच देख लो तुसी जिनने लीडरां दे ख पुलिस में दर नी लगदा क्या काणियां पेटां बिच्चों खबरा लीक कर दिया उन्हाननों वी तो अड़े फोन ट्रैक वर रहे हों तुसी फोन बंद कर दो कौन इंफर्मेशन दे रहा है इना तमाम चीजां थे मैंनू लगदा सरकार नू इकबरी खड़ा होना यह नहीं दा कि जिन्नी दे यह सी एलान करता उनना हो गया बाकियों कुछ नहीं करांगे जे 2017 दा एक केस चल्ले है सी आज 2003 आ गया ते अगर इद्दा ही जान चल दी रही ता यह 2003 आ जाना इद्दा ही इसी करके ड्रक्स बद दी रही क्योंकि ए जड़ियां काडियां पेड जाती ना धवारा कोई इंदर जीत या राज जीत में लगदा पंजाब पुलिस पैदा नी होएगा लेकिन वड़ा सवाल है कि इना नूँ बचा कौन रहे है क्यों चीफ मिनिस्टर आफिस या चीफ मिनिस्टर या सरकार इस गल्दी को परताल कर दी कि आखिरकार क्यों अपना एक अफसर मीली नी रहा या उनू लाभी नी रहे अब इस यह भी पी सांजाने डीजी पी नो लेकिन कोई कॉंक्रीट जवाब नहीं सी एक लासिक केस ऑफ फेवरिटेसम ते नहीं लाग रहा कि अपने कुलीक्स ते बहुत ज़ादा मलब बहुत ज़ादा ओ अटैक नहीं करना चाओं दी पंजाब पुलिस देखो अटैक न इंतजार क्यों करवाया जा रहा है मैं तो यह कहना कि जिनन वे जांच सौंपी गई है दो टूक चीफ मिनिस्टर नो नो बुला के करना चाहिदा है कि याता तुसी इस जांच दे लाइक नहीं होता तो अनू हटना पहेगा और अगर तुसी इस जांच दे लाइक होता तो अनू एक करनी पहेगी जांच मैंनू यह लगदा है कि पोलिटिकल विल दिखाऊं दी लोड होन और अगर चीफ मिनिस्टर चान ता ए जांच मीन्याच नी सालनाच नी एक कंट्यां ते दिनाच पूरी हो सकती है क्योंकि बहुत सारी चीजां जो तुसी जाम लगा रहे हो क कि की अफसर कौण कौण इना ते मेरबान सीगा किस किस अफसर ने की कारवाई किती है किस आदमी ने की किता ओ एसाइटी रिपोर्ट ची किक चीज लिखी होई है पर सवाल है क्या है कि क्या हो साइटी रिपोर्ट पड़ी किसे ने अगर बों रिपोर्टा पढ़ी हा है पिर भी कारवाई ने हो रही ते फिर सरकार्नों सोचना चाह Apollo कि एद्धन क्यों ने हो रहा और जे रिपोर्ट नहीं पड़ी है तब प्रत सुझ ट्ट्टू उड़ सी इस सारे मैक में नू पताएं सवाल है कि गड़े चा साफा पावे कौन लेकिन सरकार ने हुँन एलान करता है साफा ते तो अनू पाणा पाएगा लेकिन जलूस कड़ा के साफा पाओगे या फिर काइदे कनूर नाड जनता दी नजर चे ए मिजाल पेश करोगे कि आ देखो आ कंक्रीट कारवाई किती टाइम सिर किती किसे बाएलेक्शन या इलेक्शन लही नहीं किती ए पंजाब दे हकां लही कारवाई किती ए पंजाब दी बरबाद हुन दी पीडी लही कारवाई किती ए उन्हा ड्रक्स समगलरा नू सबक सिखाउन लही कारवाई किती जो इना पोल्स वालेयं दे दम्ते राज कर दे सी या इत वना लोकांटा नो इनसाफ देन्ंली करवाई टी जिनुन इन्हें तक के नाड़ पसाया सी ये उना केसहंदी तुसी हम का साइटी आप अडर शर्दवेल निद्जिक चितन के जाके लेबोर्टरी चे जड़ा है गलत सेंपल देके निमूना फेल करा दो जेड़े जड़े अफसर इना केसा दे टाइम इना डिफॉल्ट बेल्स दे टाइम इना निमून्या दे फेल होन दे टाइम उथे बैठे सी या सुपरवाइज कर दे सी ओ सारे टंगे जाने चाहिए क्योंकि अगर कोई डिफॉल्ट बेल होवे जिनने भी पुलिस बाले सुन रहे होंगे सारे नूचंगी तरह पता है सारे पुल्ड सबसरा नूँ पता है की उन्दा है डिफॉल्ट बेल्ट कटो कट पहले ही दिन पहले ही कंटे सस्पेंशन हो जन दिए कोट कचेरिया च उन्हा सारे अफसरा नूँ सजा देना बंदा है उन्हां दे खिलाफ कारवाई करना बंदा है जो उन्हां दे सुप्रवाईजरी अफसर सी जिनना ने इंदर जीतनू राज जीतनू टोक्या नी रोक्या नी उन्हा सारें ते कारवाई करना बंदा है चाहे वो SSP लेवल दा हुए हुण सवाले उड़ता है फिर सारें ते कारवाई कर दो एते काम हारके टंगने पहने बंदी ये कारवाई करनी मैं गर ना टौप अले यां तो शुरू करो तो पले यां तो शुरू करोगे ना अग्गे तो कोई इस्टन दी गलती नहीं करेगा और जे एक एंदेर होग नहीं मिन्नों नहीं लगदा फिर किसे तो आस उमीद रखी जावे एक परीते सफाई करनी पाएगी ए देख लो तुसी कि किदी मैलाफाइड इंटेंशन सी किने इना तो फाइदा लेके इना नो बक्षा परमोट किता या इना ते केसा नो इग्नोर किता ते किने रूटीन इंच वैसी करता हुदी इना नार सांट गांट नी सी ए थोड़ा जया तुसी फर्क रख सकते हो लेकिन जिना बंद्यानू पता सी कि ए केसांचा गडबड हो रही है जिना बंद्यानू ए दसे अगया सी कि ए लोग गडबड कर दे हैं पुलिस वाले बाबजुद उस दे का हाई कोट्च जो भी इस केस दे डिवल्मेंट होंगे उस केस नू रिपोर्टर तो आटे तक पहुंचा रहे हैं और असी पुलिस जो मर्जी करें असी इना नू भी बेन काप करते रहांगे सरकार नू असी एक कवांगे कि अगर एक केस तुसी खोल लिया है और हाई कोट न करन वाले ते इना दी प्रॉपर्टी बनान वालें दे खिलाब भी उसी रफ्तार नाल केस दी जांच करो जिद्ना की लीडरां दे खिलाफ हो रही है एक पुलिस अबसर सी ते पुराणा केस है इनू बाच देखलांगे लेकिन पुलिटिकल आदमी है या एसी ट्रैप किता आदमी इदी जांच तेज होनी चाहिदी है ड्रक्स दा मुद्दा पंजाब च सारे आं मुद्यां तो गंबीर है पुलिटिकली प्रस्टाचार करन वाले कि थे जानगे पाज के इथी प्रॉपर्टी अबनाई है लेकिन ड्रक्स दे केसांच जिना ने प्रॉपर्टी अब बेनकाव करना विजलेंस और इना अफसरांदा पहला फर्ज पहला तर्वोना चाहिदा और सरकार इदे ली मैंनू यह लगदा है कि हर हाल्च बचनबद होनी चाहिदी है कि जड़ा काम शुरू किता है यह सुस्त तरीके नाड़ती मी गती नाड़ना चले इदी गती तेज करन्दी लोड है जनता देख रही है की कार्वाई हुं दी है मीडिया देख रहा है कोड्स देख रहे है हर बंदा देख रहे है लेकिन एक मीनेच कुछ होया नहीं है असी इस केस नों उदों तक फॉलो करांगे जदों तक एक किसे मुकामते नहीं पहुंच दा सर तुसी गहल कीती भी कारवई चलो हूँ कारवई सरकार ने कीती है लेकिन अमनी जम्मा गो मैकमा नहीं उदानप हो आ रहा नेटवर्किंग किनी स्टॉंग सी तुसी हो रिपोर्ट सार यहां डीपली पड़िया है जिते चांदे सी परमोशन मेल दी सी जिते चांदे सी राजीत इनार ट्रांसफर मेल दी सी एथे तक कि सर कि हरपी सिद्धू होना ने अपने बियान दे वेच रिपलाई जड़ा देता है उच क्या भी मैं अगाह किता सी इंदर जीत ना लगाया चाहे CIE या पब्लिक डिलिंग ते लेकिन फिर भी उन्हों इग्नोर किता जन्दा सी सो हेड़कॉर्टर तक तार जुड़े होए सी इस पूरे केस ते अगर हरप्रीज सिद्धू ने इंदर जीत नूँ दो जार स्ताराज गिरिफतार की था ते दो जार ते ही तक के केस के थे दो स्टेप अगे वद्या बाया हाई कोट मैंनों लगदा है कि यह हाई कोट दी अगर स्टेफ दे चीफ दी शुरू किती जांच नू बैक में दे बाकी अफसरा वोलो हुंगारा नहीं मिले आओ और पूरे इस वर्टीकल नू एक वर्टीकल दी कहला है राजीत इंदर जीत दा एक वर्टीकल है एद्दा दे दो चार छे आठ होर वर्टीकल भी कम कर सक द के हम इनू लगदा क्यान युक्स अब नहीं कर सक दी या ननु नहीं आप सर क्योंकि लेकिन ड्रॉक्ट कारो ओष पैसे ता इनना ज्यादा सर्कुलेशन होंदा ओन्स किया इस टीएफ चीफ, 2018 लगे सी इसऀसेनों केक केता सभ्काइ bueno अगर को बाहने मना लेंदे हसल फी ही कोट्ट दे जड़ि जंच पर एक्षण। ले रही है हएं और उस एक्षन दू अ सब्सक्तप्राइब कि हाई कोड़ दे संग्यांच नीजी पर तुसी इस गल्दा अंदाजा लगाओ कि इस तारा तो ते ही आ गया और हाई कोड़ भी किन्ने साल जांच रिपोर्टां पईयां रही हैं मैं तहीं कह रहे हैं कि सरकार कए ना हुन एक्षन करके दखावे और तेजीनल एक्षन करके दखावे क्योंकि ड्रक्स तो बड़ा कोई मुद्दा नहीं है होन सरकार बाइलेक्शन तो बेली हो गिया होन सिद्धी होगे इस केस ते लग जबे और अकाउंटेबल बनावे उना अफसरानू जिना अफसरान ते जिम्मेदारी धित्ती गई है अगर वो स्ट्रॉंग कारवाई कर दे हैं कानूनन जो कारवाई होनी चाहिए फिर उना नू तो शावाशी देन और नहीं कर दे हैं ते मैं नू लगदा उननों पोस्टिंग दे रखन दा कोई दिकार नहीं है जे एस्क पुलिस वाले आंदे ड्रटस दे केसे ते effective जान्च नहीं कर सकती इस तरह यह इस तरहां दीS dhrad drugs दे 15 जाश कर हैं दा कोई सवाल नहीं बन्दा एगर मानलो इसपे राजीत इन वाल्वह नहीं है मानलो एक मिनिटली अगर नहीं है βै जांछ करोगkę तहीं पता लगेगा न तोना देवी रामनाल बरंट लेलो फिर कोटनू को जी दसों हुनगे की करना ऐसी की करिए फिर लिस्टा बनाई जो रुक्के पे जीजो चिठीयां पे जीजो नोटिस पे जीजो भाई बाकियां देता तुसी कर देन दें नक्षदम जे एक मानलो की जेब कतरा एक किसे अफस ते फिर केसा नो ठंडे वस्तेच पान ली डिले करन लई या किदा उस जांचनू जेडा हो डीरेल करना है लटकाना है रेन दो हले कर लांगे उदों तक महौल बदल जूगा आ आ जूगा ए सब तरकीमा सुजान लग जान देओ एक गलत है डबल स्टेंडर्ड नहीं होना चाहिदा मुलजम चाहे आम आद्मी है मुलजम चाहे सरकारी आद्मी है मुलजम चाहे पलिटीकल आद्मी है सारे हैं धे खिलाव स्ट्रॉंग सिद्धी और जो कानून चानून data होना चाहिदी है 노 इफ-no but ते इस अदिरॉ आध अग होना चाहिद आ उना केसान दी रिपोर्ट लई जाए, आउटपुट पुछी जाए, उना दा स्टेटस पता किता जावे इदेली वकाइदा स्पैसिफिक अधिकारी चिन हित करके नॉमिनेट किते जाण कि इदा रिस्पॉंसिबल अफसर ये होएगा और उस अफसर नू बुला के महीनेच, हफ्तेच, पंदरा देंच एजी दी मौजूदगीच, सीनेर अफसर दी मौजूदगीच, सारी स्टेटस रिपोर्ट लई जाए ताकि कानून दा मजाक उडान वाले, पैसे बनान वाले, लोका नर तका करन वाले नूँ खौफ और दर रवे कि उनना ते किसे दी नजर है या इस केस फासगिया हुन बचना सौखा नहीं है अगर एक केस चूड़ी टाइट कर देगी न सरकार, बाकी अफसरा नूँ कान वजेगा इस करके कान नहीं हुन दा क्यूँकि चूड़ी टाइट नहीं किती जन्दी कोई आदमी किदा उस केस नूँ डिले कर सकता है, वो अपनी खाना पूर्ती कर लें दा इस सरकार नो मंजूर नहीं करना चाहीदा, चूड़ी टाइट करो और जड़ी परफॉर्मेंस बेस्ड पोस्टिंग नू सुनिश्चित करो जुरूरी बनाओ ताहीं पंजाब दे लोग का नू सही इंसाफ मिलेगा क्योंकि हुन जड़ी गल किती है कि एक ट्वीट दे करता है लेकिन हुन सरकार नू लोड है पुलिटिकल विल दखान दी क्योंकि ड्रग्स हमेशा ही जड़ों ही इलेक्शन होंदा है कुछ भी होंदा है ड्रग्स एक इशू होंदा है लेकिन हुन सरकार को मौका है पुलिटिकल विल दखावे इस पूरे केस नूँ एक्सपोज करे केड़े बंजे राजजीत और इंदरजीत दे नूँ पैरवी करदे सी उना नूँ एक्सपोज करे और ABP सांजा लगातार इस केस ते investigation करदा रहेगा नवे नवे खुला से थड़े कोल लेके अंदा रहेगा देस दुनिए बाकी करदा ली देख देरो ABP सांजा